Hello friends, study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 26 जनवरी 2021। तो चलिए आज का Current Affairs शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस पूर्व न्यायाधीश को जेड प्लस सुरक्षा प्रदान की है? ऑप्शन ए पूर्व न्यायाधीश रंजन गोगोई, ऑप्शन बी पूर्व न्यायाधीश मदन बी लोकुर, ऑप्शन सी पूर्व न्यायाधीश दीपक मिश्रा, ऑप्शन डी पूर्व न्यायाधीश जगदीश सिंह खेहर। देखिए, भारत ने पूर्व मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई को केंद्र सरकार द्वारा जेड प्लस सुरक्षा प्रदान कराई गई है। केंद्र सरकार ने केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल को रंजन गोगोई को सुरक्षा देने की जिम्मेदारी दी है। स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप की सुरक्षा के बाद जेड प्लस भारत की सर्वोच्च सुरक्षा श्रेणी है। इस श्रेणी से संबंधित विशिष्ट व्यक्ति की सुरक्षा में छत्तीस छत्तीस जवान शामिल होते हैं। इसमें से जो है आपका 10 से ज़्यादा एनएसजी कमांडो के साथ दिल्ली पुलिस, आईटीबीपी या सीआरपीएफ के कमांडो और राज्य के पुलिसकर्मी शामिल होते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए पूर्व न्यायाधीश रंजन गोगोई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 के लिए निम्न में से कितने बच्चों को चयनित किया गया है? Option A 22, option B 42, option C 32, option D 12। देखिए, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के लिए इस साल जो है आपका 32 बच्चों का चयन किया गया है। बच्चों को यह पुरस्कार नवाचार, खेल, कला, बहादुरी, संस्कृति और समाज सेवा जैसे विभिन्न क्षेत्रों में उनके असाधारण प्रदर्शन और उपलब्धियों के लिए दिया जाता है। मंत्रालय के अनुसार कला एवं संस्कृति के लिए सात, नवाचार के लिए नौ, शिक्षा क्षेत्र में पाँच, सात बच्चों को खेल में और तीन को बहादुरी और एक बच्चे को समाज सेवा में उनके प्रयास के लिए सम्मानित किया गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी 32। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किस राज्य सरकार ने हाल ही में जो पंख योजना को लॉन्च किया है? Option A Bihar, option B Punjab, option C Rajasthan, option D Madhya Pradesh. देखिए, मध्य प्रदेश सरकार ने राष्ट्रीय बेटी दिवस के उपलक्ष्य पर पंख योजना को लॉन्च किया है। इस योजना को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अंतर्गत मुख्यमंत्री ने लॉन्च किया। इस योजना को लॉन्च करते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पंख के अंग्रेजी शब्दों को स्टैंड की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि जो पी है आपका, आपका पी जो है वो सुरक्षा है, प्रोटेक्शन, ठीक है। ए आपका जो है, ए आपका जागरूकता है, अवेयरनेस, लड़कियों के अधिकारों के बारे में जागरूकता ये है ना, ठीक है, इसका है। उसके बाद आपका जो है एन, एन है आपका पोषण, न्यूट्रिशन, ठीक है। के आपका ज्ञान है, नॉलेज, और आपका एच जो है, एच है आपका हेल्थ, ठीक है, हेल्थ के लिए स्टैंड, ये फुल फॉर्म है पंख का, लिख लीजिएगा, ठीक है।
यह सभी जरूरी चीजें इस योजना में शामिल है ताकि सभी स्तर पर लड़कियों अपने अधिकारों के लिए लड़ सके। यह अभियान एक साल तक चलेगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से किस देश ने यूएई की मंजूरी के बाद अबू धाबी में अपना दूतावास खोल दिया है? Option A Iraq, option B Pakistan, option C Israel, option D Iran. देखिए इजराइल ने यूएई की मंजूरी के बाद अबू धाबी में अपना दूतावास खोल दिया है। यूएई और इजराइल आपका जो यूएई और सॉरी इजराइल जो है दोनों दोनों ही सॉरी अगस्त 2019 में अगस्त 2019 में संबंधों को सामान्य करने के लिए सहमत हुए। वहीं बहरीन, सूडान और मोरक्को सभी खाड़ी देश पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के प्रशासन के नेतृत्व में 2020 के लिए 2020 में किए गए सौदों में इजराइल के साथ संबंध स्थापित करने के लिए सहमत हुए थे। इजराइल के विदेश मंत्री ने गबी ओ अशोकजी ने यूएई में दूतावास खोलने का ऐलान करते हुए कहा कि यूएई में दूतावास खोलने के बाद दोनों देशों के संबंध में और विस्तार आएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी इजराइल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने हाल ही में स्टार्ट संधि को कितने साल तक बढ़ाने का प्रस्ताव दिया है? ऑप्शन ए सात साल, ऑप्शन बी पांच साल, ऑप्शन सी तीन साल, ऑप्शन डी चार साल। देखिए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने हाल ही में स्टार्ट संधि को पांच साल तक बढ़ाने का प्रस्ताव दिया है। प्राग चेक गणराज्य की जो राजधानी, चेक गणराज्य की राजधानी है, उसमें जो है 2010 में अमेरिकी और रूस के बीच नई स्टार्ट संधि को पर हस्ताक्षर किए गए थे। यह संधि जो थी आपका 2011 में लागू हुई थी। न्यू स्टार्ट संधि को औपचारिक नाम रणनीतिक आक्रामक हथियारों में कमी और सीमित सीमित के लिए उपाय है। अमेरिका और रूस द्वारा परमाणु हथियार उत्पादन और उपयोग को कम करने के लिए इस संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी पांच साल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देश के एकमात्र संयुक्त बल कमान के रूप में अंडमान एवं निकोबार कमान एएनसी के तहत अभ्यास कवच का संचालन किया जाएगा। इस अभ्यास में कौन से सेना भाग लेंगे? ऑप्शन ए भारतीय सेना और नौसेना, ऑप्शन बी वायुसेना और तटरक्षक बल, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। देखिए देश के एकमात्र संयुक्त बल कमान के रूप में अंडमान एवं निकोबार कमान के तहत त्रिस्तरीय सेना के संसाधनों को मिलाकर एक बृहद संयुक्त सैन्य अभ्यास अभ्यास कवच का संचालन किया जाएगा। अब जो अंडमान और निकोबार कमांड, जिसका जो मुख्यालय है आपको पता होगा पोर्ट ब्लेयर में है, में पहला इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड है।
इसके कुछ प्रमुख बिंदुओं के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो है इस अभ्यास में भारतीय सेना, नौसेना, वायुसेना एवं तटरक्षक बल भाग लेंगे, यानी ये चारों जो है इस अभ्यास में भाग लेंगे। ठीक है, और इसकी विशेषताओं के बारे में बात करें तो इस अभ्यास में समुद्री निगरानी, संसाधनों के इस्तेमाल में तालमेल कायम करना, वायु एवं समुद्री हमलों, वायु रक्षा, पनडुब्बी एवं लैंडिंग ऑपरेशनों के समन्वित अनुप्रयोग शामिल हैं। संयुक्त बल अंडमान सागर एवं बंगाल की खाड़ी में बहुक्षेत्रीय उच्च मारक क्षमता तथा रचनात्मक प्रणाली का को क्रियान्वित करेगा। इस तरह के अभ्यास की आवश्यकता जो थी वर्ष 1993 और वर्ष 2000 आपका 2008 में जो है मुंबई हमलों का कारण खराब समुद्री सीमा सुरक्षा थी। तटीय सुरक्षा के लिए अन्य अभ्यास के बारे में बात करें तो इस अन्य अभ्यास में सी विजिल एक अन्य अभ्यास है। ट्रॉपेक्स का आयोजन भारतीय नौसेना द्वारा प्रत्येक दो वर्ष में किया जाता है। ठीक है, तो ये जो सही आंसर होगा इसका होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। ठीक है, ये चारों मिलकर चारों मिलकर ये अभ्यास कवच का संचालन करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा उकेरिया क्या है? ऑप्शन ए चींटी की प्रजाति, ऑप्शन बी बंदर की प्रजाति, ऑप्शन सी हाथी की प्रजाति, ऑप्शन डी मशरूम की प्रजाति। देखिए, भारत की दुर्लभ चींटी वंश की दो नई प्रजातियों की खोज की गई है। केरल और तमिलनाडु में पाई गई चींटी उकेरिया वंश की प्रजातियां इस दुर्लभ वंश की प्रजातियों को बढ़ाती है। ये एंटेनल खंडों की संख्या के आधार पर अपने वंश की अन्य प्रजातियों से अलग है। इनमें से एक केरल के पेरियार बाघ अभ्यारण्य में पाई गई है, जिसका नाम प्रख्यात विकास मूलक जीव विज्ञानी प्रोफेसर अमिताभ जोशी के सम्मान में उकेरिया जोशी रखा गया है। मुदुरे मुदुरे के अलगर कोयल में खोजी गई दूसरी प्रजाति उकेरिया डिमेमरा है। डिमेमरा डिकेरिया दस खंडों वाले एंटेनल को संदर्भित करती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए चींटी की प्रजाति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के लिए किसे आपदा प्रबंधन में उत्कृष्ट कार्य हेतु चुना गया है? Option A sustainable environment and ecological development society, option B doctor Rajendra Kumar Bhandari, option C disaster mitigation and management centre Uttarakhand, option D Shri Kumar Mannan Singh, option E A और बी दोनों। देखिए, हाल ही में जो है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 प्रदान किए गए हैं। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के बारे में बात करें तो भारत में आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में संगठनों और व्यक्तिगत स्तर पर किए गए अमूल्य योगदान और निस्वार्थ सेवा को मान्यता व सम्मान देने के लिए भारत सरकार ने सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के नाम से एक वार्षिक पुरस्कार की शुरुआत की है।
इस पुरस्कार की घोषणा नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर हर साल जो है आपका हर साल 23 जनवरी को की जाती है। इस पुरस्कार में एक संस्थान के मामले में इक्यावन लाख रुपए नगद और एक प्रमाण पत्र, वो एक व्यक्ति के मामले में पांच लाख रुपए और एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के लिए sustainable environment and ecological development society को और डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को आपदा प्रबंधन के उत्कृष्ट कार्य हेतु चुना गया है। इन दोनों को चुना गया है, ध्यान रखिएगा। लेकिन ये ध्यान दीजिएगा, इसे जो है संस्थागत श्रेणी में दिया गया है, संस्थागत श्रेणी में दिया गया है, ठीक है। और इसे जो है व्यक्तिगत श्रेणी में दिया गया है, व्यक्तिगत श्रेणी में दिया गया है, सॉरी, इन दोनों को दिया गया है इस बार 2021 के लिए, ठीक है। और बात करते हैं 2020 के लिए, तो 2020 में आपका disaster mitigation and management centre Uttarakhand, इसे आपका जो है संस्थागत श्रेणी में दिया गया है। देखिए नाम से पता चला एक संस्था है। और श्री कुमार मन्नान सिंह, इसे जो है 2020 का व्यक्तिगत श्रेणी में मिला था, ठीक है। ये दोनों भी लिख लीजिएगा लास्ट ईयर का, ठीक है। तो इन्हें जो है ऑप्शन ए और बी सही होगा, ठीक है। तो ऑप्शन ई सही है, ए और बी दोनों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र परमाणु हथियार प्रतिबंध संधि लागू हो गई है। भारत सहित कितने बड़े देशों ने इस संधि का समर्थन नहीं किया है? ऑप्शन ए आठ, ऑप्शन बी नौ, ऑप्शन सी दस, ऑप्शन डी ग्यारह। देखिए, संयुक्त राष्ट्र परमाणु हथियार प्रतिबंध संधि 22 जनवरी 2021 को लागू हो गई है। भारत सहित जो है इसमें नौ बड़े देशों ने इस संधि का समर्थन नहीं किया है। महासभा ने 2017 के संकल्प में इकहत्तर टू फाइव एट के तहत परमाणु हथियारों को प्रतिबंध करने के लिए कानूनी रूप से बाध्यकारी एक साधन विकसित करने के लिए संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन बुलाने का फैसला किया था। इस सम्मेलन का उद्देश्य परमाणु हथियारों के पूर्ण रूप से उन्मूलन के लिए एक वैश्विक सहमति तैयार करना था। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 7 जुलाई 2017 को परमाणु हथियार प्रतिषेध पर संधि को अपनाया गया और 20 सितंबर 2017 को इसे सदस्यों के हस्ताक्षर के लिए रखा गया था। अभी तक 120, ध्यान रखिएगा 120 से अधिक देशों ने सॉरी 120 अधिक देशों द्वारा इस संधि का समर्थन किया जा चुका है। 24 अक्टूबर 2020 तक 50 सदस्यों द्वारा इस संधि को हस्ताक्षरित करने के बाद इसके अनुमोदन से संबंधित दस्तावेजों को महासभा में जमा करने के बाद इस संधि में 22 जनवरी 2021 से लागू हो गई है। संयुक्त राष्ट्र परमाणु हथियार प्रतिबंध संधि के कुछ प्रावधान के बारे में बात करें तो परमाणु हथियारों पर प्रतिबंध, संधि के हथियारों से संबंधित किसी भी प्रकार की गतिविधियों में भाग लेने पर प्रतिबंध के व्यापक प्रावधानों को शामिल किया गया है।
भारत का कहना है कि वो निरस्त्रीकरण पर जिनेवा में हुए सम्मेलन को एकल बहुपक्षीय निरस्त्रीकरण वार्ता मंच के रूप में मान्यता देता है, लेकिन वैश्विक रूप से निरस्त्रीकरण मुद्दे को संबोधित करने करने में वर्तमान संधि समक्षता पर आशंका भी व्यक्त करता है। अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस जैसे सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों का कहना है कि वह परमाणु निरोध के महत्व को नजरअंदाज करती है। यह संधि उत्तर कोरिया जैसे देशों के परमाणु कार्यक्रम से उत्पन्न गंभीर खतरे की पृष्ठभूमि में वैश्विक शांति और स्थिरता को खतरा उत्पन्न कर सकती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी नौ होगा। इसमें नौ देश का आप नाम लिख लीजिएगा। इसमें जो है आपका अमेरिका है, अमे, सॉरी अमेरिका, अमेरिका, रूस है आपका, रूस, ब्रिटेन, ब्रिटेन, ठीक है। उसके बाद आपका नाम आता है चीन, उसके बाद आपका फ्रांस, भारत, भारत, इसमें आपका और एक है पाकिस्तान, पाकिस्तान है, ठीक है। इसके बाद इजराइल, उत्तरी कोरिया, उत्तरी कोरिया और नाटो संगठन के सदस्य, ठीक है, इसमें शामिल हैं। और ये नौ नौ देश हुए और नाटो संगठन के जो सदस्य देश है ने इस संधि के प्रति जो है कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई है। तो ये नौ देशों का नाम भी लिख लीजिएगा जिन्होंने इस परमाणु हथियार परमाणु हथियार प्रतिबंध संधि को लागू हो गया है लेकिन इसका समर्थन नहीं किया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किसके द्वारा द इनइक्वालिटी वायरस नाम से एक रिपोर्ट जारी की गई है? Option A Oxfam, option B Fortune पत्रिका, ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, ऑप्शन डी WHO. देखिए हाल ही में जो है ऑक्सफैम द्वारा द इनइक्वालिटी वायरस नाम से जारी की गई एक रिपोर्ट में कहा गया है कि कोविड महामारी ने भारत समेत दुनिया भर में मौजूदा असमानताओं को बढ़ाने का काम किया है। द इनइक्वालिटी वायरस रिपोर्ट के प्रमुख बिंदु के बारे में बात करें तो इस रिपोर्ट के अनुसार फॉर्च्यून पत्रिका में शामिल शीर्ष जो है आपका एक हजार अरबपतियों को अपनी पूर्व महामारी की स्थिति में आने में कितना वक्त लगा? सिर्फ आपका नाइन मंथ लगे हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और नाइन मंथ लगे हैं जबकि दुनिया के सबसे गरीब लोगों को इस महामारी पूर्व स्थिति में वापस आने के लिए है, इससे जो है आपका चौदह गुना समय लगेगा। चौदह गुना समय अर्थात एक दशक से अधिक का समय लग सकता है। संकट शुरू होने के बाद से 10 सबसे अमीर अरबपतियों की संपत्ति में जितनी वृद्धि हुई है वह पृथ्वी पर वायरस के कारण गरीबी का सामना करने वालों और सभी के लिए कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का भुगतान करने के लिए पर्याप्त है। इस रिपोर्ट में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की 2020 की रिपोर्ट के आधार पर कहा गया है कि विश्व स्तर पर अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में महिलाओं का प्रतिनिधित्व तुलनात्मक रूप से अधिक था और सबसे अधिक प्रभावित भी महिलाएं ही हुई है। यदि इस क्षेत्र में पुरुषों के समान महिलाओं को प्रतिनिधित्व किया जाता है तो लगभग 112 मिलियन महिलाएं अपनी आय या नौकरी खोने के जोखिम बच सकती है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि ब्राजील में श्वेत लोगों की तुलना में अश्वेत लोगों की कोविड नाइन्टीन से मरने की संभावना जो थी वो 40% अधिक थी। यदि उनकी मृत्यु दर श्वेत श्वेत लोगों के बराबर होती तो जून 2020 तक जो है आपका 9200 से अधिक श्वेत अश्वेत व्यक्ति अभी जीवित होते। इस रिपोर्ट में जो है भारत का क्या स्थिति है वो देखते हैं। तो द इनइक्वलिटी वायरस शीर्षक वाली रिपोर्ट में कहा गया है कि कोविड महामारी के कारण अर्थव्यवस्था संकुचन में लाखों भारतीयों की नौकरियां चली गई, लेकिन अरबपतियों की संपत्ति में बढ़ोतरी हुई है। भारतीय अरबपतियों की संपत्ति में लॉकडाउन के दौरान जो है आपका लॉकडाउन के दौरान जो है आपका 35% और 2000, 2009 से जो है 90% बढ़ी हुई है, बढ़ोतरी हुई है। भारत में 100 अरबपतियों की संपत्ति में मार्च 2020 के बाद से जो है आपका one two nine seven eight two two crore रुपए की बढ़ोतरी हुई है। यह संपत्ति 138 बिलियन सबसे अमीर गरीब भारतीयों में से प्रत्येक को 94,045 रुपए का चेक देने के लिए पर्याप्त है। महामारी के दौरान शीर्ष 11 भारतीय अरबपतियों की संपत्ति में वृद्धि हुई है। 10 वर्ष के लिए नरेगा में होने वाले खर्च अथवा स्वास्थ्य मंत्रालय के 10 वर्ष के बजट के बराबर है। तो ये इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए ऑक्सफेम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.